Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो आज हम बात करने वाले हैं कि रीट एग्जाम जो है वो कौन-कौन दे सकता है। कई कमेंट आए हैं, पूछे जाते हैं कि रीट क्या है, क्योंकि कई बच्चों को नहीं पता है कि बीएड करने के बाद जो अदर स्टेट के हैं वो भी कि रीट एग्जाम क्या है, कौन-कौन दे सकता है, रीट लेवल वन क्या है, लेवल टू क्या है, सिलेबस क्या होता है और रीट एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इन सब की बात आज हम करने वाले हैं। आपके डाउट जो है वो क्लियर होंगे। सबसे फर्स्ट बात करेंगे कि रीट क्या है, रीट परीक्षा क्या होती है, क्योंकि आप लोगों से यदि पूछ लिया जाए कि रीट क्या है तो आंसर कम ही बच्चे दे पाते हैं। जो लोग तैयारी रेगुलर कर रहे हैं उनको तो पता है, लेकिन जो फर्स्ट टाइम एग्जाम देंगे, जो फॉर्म डालेंगे, उनको नहीं पता होता है। तो जान लीजिए कि रीट परीक्षा जो है वो राजस्थान में आयोजित होने वाली एक परीक्षा है। जो व्यक्ति राजस्थान में शिक्षक बनना चाहते हैं वो इस परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं। राजस्थान में अध्यापक बनने के लिए तीन तरीके की परीक्षाएं होती हैं। एक होती है फर्स्ट ग्रेड, फिर सेकेंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड। तो जो थर्ड ग्रेड टीचर भर्ती के लिए एग्जाम देते हैं वो है रीट एग्जाम। रीट परीक्षा देकर उसमें जो बच्चे पास हो जाते हैं उन बच्चों का राजस्थान राज्य में सरकारी स्कूलों में थर्ड ग्रेड टीचर की नौकरी मिल जाती है। यह परीक्षा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा करवाई जाती है। वैसे तो नियमों के अनुसार हर साल रीट की परीक्षा करवाई जानी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है, क्योंकि आप भी खुद देख रहे हैं कोरोना की वजह से इस साल भी नहीं हो पाया एग्जाम। तो पिछले नौ वर्षों में केवल चार बार ही रीट परीक्षा का आयोजन करवाया गया है। तो कम शब्दों में अगर हम बताना चाहें तो रीट परीक्षा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान द्वारा राज्य में थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती करने के लिए करवाई जाने वाली एक परीक्षा होती है। और यदि पूछ लिया जाए कि रीट की फुल फॉर्म क्या होती है तो Rajasthan eligibility examination for teachers, ये होती है फुल फॉर्म। ठीक है, इस भर्ती परीक्षा की कुल फॉर्म जो है वो हिंदी में इस प्रकार होते हैं कि राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं Rajasthan eligibility examination for teacher. यदि आप राजस्थान राज्य में थर्ड ग्रेड शिक्षक के रूप में नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको इस परीक्षा में जरूर शामिल होना चाहिए। रीट एग्जाम का जो पैटर्न है वो कैसा होता है, चलिए इस बारे में भी बात करते हैं कि रीट परीक्षा में दो प्रकार के लेवल होते हैं। रीट एग्जाम में दो तरीके के लेवल होते हैं। एक होता है लेवल फर्स्ट, जिसमें कक्षा पांच तक के शिक्षक प्राइमरी टीचर बनते हैं, और रीट जो स्तर सेकंड होता है, सेकंड लेवल का, जिसमें छठवीं से आठवीं तक के शिक्षक बनते हैं, जिन्हें अपर प्राइमरी टीचर कहा जाता है। अब मैं आपको इस बारे में भी जानकारी देना चाहूंगी कि रीट जो लेवल वन है, इसे रीट लेवल वन के रूप में जाना जाता है। इस परीक्षा को पास करने पर अभ्यर्थी को कक्षा पांच तक के शिक्षक बनते हैं इससे, ठीक है, जैसा कि मैंने बताया। तो सरकारी विद्यालय में प्राथमिक शिक्षक के रूप में इन्हें नियुक्त किया जाता है। जिन बच्चों ने B S T C की है, वे इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। रीट जो लेवल सेकंड है, इसे रीट लेवल सेकंड परीक्षा क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस परीक्षा को पास करने पर अभ्यर्थी को छह छठवीं से आठवीं तक के शिक्षक, जिसे हम अपर प्राइमरी टीचर के रूप में जानते हैं, सरकारी विद्यालयों में उच्च प्राथमिक शिक्षक के रूप में नियुक्त किया जाएगा इसको। जिन्होंने बीएड की हो, होती है वो इस परीक्षा को देने के लिए आवेदन कर सकते हैं। और शायद इस बार बीएड वालों को मौका मिलेगा कि वो रीट लेवल वन जो है उसका एग्जाम भी दे पाएंगे। तो यहाँ हमने बात की कि रीट लेवल वन क्या होता है और रीट लेवल टू क्या होता है। अब देखिए बात कर लेते हैं शैक्षिक योग्यता की कि रीट भर्ती परीक्षा में क्या शैक्षिक योग्यता होनी चाहिए। यदि हम बात करें प्राथमिक कक्षा के जो शिक्षक हैं लेवल वन के लिए, तो उनकी योग्यता क्या होगी कि सीनियर सेकेंडरी में 50 परसेंट अंक होने चाहिए, प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा यानी बीएसटीसी किया हो या डीएलएड किया हो उन्होंने, ठीक है। इसके अलावा एनसीटी के 2002 के नियम के अनुसार सीनियर सेकेंडरी में 45 परसेंट अंक या प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में दो वर्षीय डिप्लोमा होना चाहिए, नहीं तो स्नातक और प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा होना चाहिए। इसका अर्थ मतलब ओवरऑल ये लगाया जाता है कि आपने यदि सीनियर सेकेंडरी में 50 परसेंट मार्क्स, इसके अलावा ग्रेजुएशन किया है और ग्रेजुएशन में आपके 45 परसेंट से अबव मार्क्स हैं और आपने डीएलएड या बीएसटीसी किया है, तो आप लेवल वन का फॉर्म डाल सकते हो प्राथमिक कक्षा शिक्षक बनने के लिए, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं यदि उच्च प्राथमिक शिक्षा यानी लेवल टू की पात्रता के लिए, तो वहां आपको क्या चाहिए, बीएड चाहिए, दो वर्षीय डिप्लोमा आपको बीएड होना चाहिए और स्नातक में आपके 50 परसेंट जो है अंक होने चाहिए, ठीक है। और बीएड वालों के लिए तो अब ये भी शायद सुनने को आ रहा है कि बीएड वाले जो हैं वो लेवल वन का एग्जाम भी दे सकते हैं। तो बिल्कुल दिल खोल के एग्जाम की तैयारी करिए आप और आराम से एग्जाम दीजिए। यदि आपने बीएड फर्स्ट ईयर कर रहे हैं तो आप एग्जाम नहीं दे सकते, लेकिन हाँ जो लास्ट ईयर के बच्चे हैं जो अपीयर कर रहे हैं वो एग्जाम के लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं और उनको एग्जाम जो है वो देना चाहिए। बस आपको करना क्या है कि जब आपका चयन किया जाता है तो उस समय आपके हाथ में बीएड की डिग्री होना आवश्यक है। तो डीएलएड और बीएसटीसी लेवल वन के लिए एलिजिबल हैं और बीएड वाले एलिजिबल हैं लेवल टू के लिए, ठीक है। तो कोई भी अभ्यर्थी जो अदर स्टेट का है वो भी इस एग्जाम को फिल कर सकते हैं बीएड या बीएसटीसी के साथ में। तो इसी तरीके से मिलते हैं और नई जानकारियों के साथ। Thank you.